हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल. तो आज हम लोग एक्सप्लोर करने वाले हैं nainital. जी हाँ, मैं इस टाइम हूँ लखनऊ nainital हाईवे पे और हम लोग यहाँ पे एक ढाबे पे रुके हैं। पहले हम लोग ए वन प्लाज़ा पे रुके थे बट अनफॉर्चुनेटली वो कोविड की वजह से बंद हो गया, तो हम लोगों ने एक नया ढाबा ट्राई करा एंड ये मुझे काफ़ी यूनिक लगा, तो मैंने सोचा मैं आप लोगों के साथ भी शेयर करती हूँ। ये है दशमेश ढाबा एंड ये प्योरली वेजिटेरियन है। जो मुझे यहाँ की सबसे अच्छी चीज़ लगी वो था यहाँ का आउटडोर सिटिंग एरिया, जो इन्होंने काफ़ी अच्छा बना रखा है। बाहर इन्होंने ट्रीज़ पर स्विंग्स भी लगा रखे हैं, आप चाहे तो अंदर बैठ के खा सकते हो और बाहर भी। रेट्स भी यहाँ के ढाबे वाले थे एंड जो हम लोगों ने ऑर्डर करा था वो था पालक पनीर एंड दाल मखनी, जिसका टेस्ट अच्छा था। तो ये है बरेली से अराउंड टेन टू फिफ्टीन किलोमीटर। तो अगर आप nainital आने के लिए बरेली रूट लेते हैं तो आप यहाँ पे रुक सकते हैं। एंड uh, अगर आप nainital जाते हैं और आप मेन माल रोड पे रुकना चाहते हैं तो जो होटल्स मैं सजेस्ट करूँगी वो है चन्नी राजा, क्योंकि ये माल रोड से सबसे पास है। एंड अगर आप माल रोड में अपर माल रोड ही में थोड़ा आउटर में जाएंगे तो वहाँ पे hotel Alka and hotel lake side inn है। ये सब आपके लग्जरी होटल्स में आते हैं। एंड बजटेड होटल में जो आपका आएगा वो है hotel Ambassador and hotel India. बाकी भी काफ़ी ऑप्शंस हैं, बट अब अगर आप माल रोड से थोड़ा दूर रुकना चाहते हैं पीस में, then hotel Arif castle and hotel Manu Maharani हैं। ये दोनों ही nainital के लग्जरी होटल्स हैं। And one more hotel Vikram vintage inn, ये माल रोड से around two two point five kilometre है, बट ये अपनी कार सर्विस प्रोवाइड करते हैं माल रोड अप डाउन करने के लिए। तो अगर आप आते हैं तो ये आपके होटल के ऑप्शंस हैं, इसमें से आप कोई भी चूज़ कर सकते हैं। तो ये हम लोगों का आ गया पालक पनीर एंड दाल मखनी, दोनों का टेस्ट काफ़ी अच्छा था। तो ये फाइनली हम लोग आ गए nainital में। तो अगर आप nainital आते हैं सिर्फ दो दिन के लिए तो जो आप सबसे पहली चीज़ करना करना चाहिए आपको वो है बोटिंग, क्योंकि अगर आप nainital ना आए और बोटिंग ना करें तो आपकी ट्रिप कहीं ना कहीं अधूरी रह जाएगी। तो हम लोगों ने भी सबसे पहले बोटिंग करी थी। आप बोटिंग बोट पे बैठ के व्यू देख सकते हैं, it can't be describe in words, आप वो यहाँ आके ख़ुद ही एक्सपीरियंस करिए। एंड बोटिंग के बाद जो आप नेक्स्ट चीज़ कर सकते हैं वो है रोपवे। जी हाँ, रोपवे ओपन थी। रोपवे आपको एक हाईएस्ट पॉइंट पे ले जाती है जहाँ पे nainital का व्यू बहुत ही खूबसूरत दिखता है। तो बोटिंग के बाद आप रोपवे जा सकते हैं। रोपवे अपर माल रोड पे बैंक के जस्ट पीछे यहाँ पे आपको रोपवे के टिकट्स मिल जाएंगे एंड वहीं से आप रोपवे पे बैठ सकते हैं।
देन जो आप नेक्स्ट चीज़ कर सकते हैं वो है तिब्बतन मार्केट, जो कि आप बोटिंग से जैसे ही बाहर निकलेंगे बस बाहर ही आपकी तिब्बतन मार्केट स्टार्ट हो जाती है। यहाँ पे आ, बच्चों के काफ़ी गेम्स भी हैं एंड खाने पीने की चीज़ें भी हैं जो कि काफ़ी टेम्पटिंग हैं। तो ये तिब्बतन मार्केट में मेन जो है वो है woollen stuff, jewellery and handbags जो यहाँ के फ़ेमस हैं। एंड यहाँ का जो वुलन स्टफ़ होता है एंड जो बैग्स होते हैं उसका मटेरियल भी काफ़ी अच्छा होता है। पहले तो इनके काफ़ी रीज़नेबल रेट्स रहते थे, बट इस बार जब मैं गई तो रेट्स इनके काफ़ी हाई इन्होंने कर दिए, maybe because of Covid. But हाँ, एक चीज़ मैं कहूँगी कि यहाँ की क्वालिटी काफ़ी अच्छी होती है, चाहे आप बैग्स लें चाहे आप वुलन स्टफ़ लें। तिब्बतन मार्केट में ही खाने के ऑप्शंस हैं, तो अगर आप तिब्बतन मार्केट आते हैं तो यहाँ पे चाउमीन एंड चिकन मोमो ज़रूर ट्राई करिएगा अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं। बट वेजिटेरियंस के लिए भी काफ़ी ऑप्शन है, यहाँ पे वेजिटेरियन मोमोज़ भी मिलते हैं एंड थुक्का ऑल्सो। तो ये अपर माल रोड पे मेरी सबसे फेवरेट जगह है चांदनी चौक रेस्टोरेंट। तो अगर आप यहाँ आते हैं तो यहाँ की दूध एंड जलेबी ज़रूर ट्राई करिएगा। यहाँ का आप इंटीरियर देख सकते हैं, इन्होंने पूरा दिल्ली के चांदनी चौक स्टाइल में बनाया है। ये आपके अपर माल रोड पे होटल अलका के पास ही है एंड ये प्योरली वेजिटेरियन रेस्टोरेंट है। तो अगर आप nainital आते हैं या आप किसी भी हिल स्टेशन जाते हो और किसी रोड साइड ढाबे पे रुक के आपने मैगी नहीं ट्राई करी तो आपकी ट्रिप अधूरी है। तो हम लोग भी ऐसे ही एक हाईवे ढाबे पे रुके थे मैगी ट्राई करने के लिए। Yes, this is all about my Nainital trip. Hope you like it. Please do subscribe my channel. Thank you. And ये भैया बना रहे हैं मैगी जो बहुत ही टेम्पटिंग थी। सी या अल्लाह अगर आप किसी भी हिल स्टेशन पे आते हैं और आप वहाँ की मैगी ट्राई ना करें हाईवे पर तो आपकी।
तो हाफ़िज़।